Hello friends, welcome to technical Jazbaa. जैसा कि आप सभी जानते हैं कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का सीक्वेंस मैंने पिछले वीडियो से शुरू किया है। सबसे फर्स्ट वीडियो में मैंने बताया था माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस क्या है, इनके सारे वर्जन के बारे में और इनमें कौन-कौन से एप्लीकेशन आते हैं, उनका क्या-क्या यूज़ है। उससे पहले मैंने माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस को इंस्टॉल करना भी बता चुक बताया है आप सभी को। अब जो है Microsoft Word मैंने स्टार्ट किया है, जो कि पिछले वीडियो में मैंने बताया है Microsoft Word के विंडो स्ट्रक्चर के बारे में। बेसिकली अगर जो भी मतलब computer में MS Word चलाना अब जस्ट शुरू करने वाले हैं तो उनके लिए वो वीडियो बहुत ही ज़रूरी है, तो वो जा करके डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके वो देख सकते हैं। दोनों वीडियोस के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप सभी उन दोनों वीडियोस को वॉच कर लें तो ज़्यादा बेहतर होगा। अभी फ़िलहाल मैं बेसिक वीडियोज़ बनाता रहूँगा, इसके बाद कुछ एडवांस MS ऑफिस के बारे में भी बताऊँगा। आप ऑफिस से रिलेटेड जो भी वीडियोस की जानकारी लेना चाहते हैं या ऑफिस रिलेटेड जो भी वीडियो आप देखना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट में जाकर के माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस प्लेलिस्ट में आप चेक कर सकते हैं सभी वीडियोस को। आज के इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं MS Word में आपको file menu के बारे में, यानी कि MS Word डॉक्यूमेंट्स को पूरी तरह से कंट्रोल करना। MS Word 2016 में ऐसे बहुत सारे नए ऑप्शन और नए कमांड्स भी हैं और कुछ ऐसे इन्फॉर्मेशन भी हैं जो 2007 में नहीं थे। उन सब के बारे में अच्छी तरह से इस वीडियो में हम जानेंगे। तो चलिए देर न करते हुए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को।
तो आज हम लोग जानने वाले हैं file menu में दिए गए कमांड्स के बारे में। File menu में वैसे भी जो कमांड्स होते हैं वो फाइल को कंट्रोल करने के लिए होते हैं। तो चलिए देखते हैं कि किसका क्या यूज़ है। इसमें वैसे बहुत सारे बेसिक्स चीज़ हैं, ज़्यादा वक्त उसमें नहीं गंवाएंगे, लेकिन कुछ ऐसे हैं जो 2016 में कुछ नए हैं। तो जैसे Info, Info में क्या है, ये इन्फॉर्मेशन देता है डॉक्यूमेंट्स के बारे में। इन सभी के बारे में हम लोग धीरे धीरे स्टेप वाइज सीखेंगे कि कैसे कैसे वर्क किया जाता है। वैसे आप समझ लें कि यहाँ पर हम लोग कन्वर्ट कर सकते हैं किसी दूसरे कंपेटिबिलिटी मोड में। और ये है प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट्स। प्रोटेक्ट डॉक्यूमेंट्स में आपके पास कई सारे ऑप्शन हैं, जैसे कि यहाँ से ही हम लोग पासवर्ड भी लगा सकते हैं अपने डॉक्यूमेंट्स पर, यानी एनक्रिप्ट कर सकते हैं पासवर्ड के ज़रिए, रेस्ट्रिक्ट कर सकते हैं एडिटिंग को, मतलब फॉर्मेटिंग को रोक सकते हैं, रीड ओनली अपने डॉक्यूमेंट्स को बना सकते हैं, प्रिंट करने के लिए रोक सकते हैं, या डिजिटली सिग्नेचर ऐड कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम लोग वीडियोज़ में आगे देखते रहेंगे। Check for issues, manage documents, ये सारे ऑप्शन यहाँ अवेलेबल होते हैं। देखिए मैनेज डॉक्यूमेंट्स भी बहुत काम की चीज़ है जो कि 2016 में इसको भी बढ़ा दिया गया है। अगर आपका डॉक्यूमेंट्स अचानक से बंद हो जाता है, यानी कि आपका सिस्टम हैंग हो जाए या फिर लाइट कटने की वजह से बंद हो गया हो, तो उस सिचुएशन पर आप सेव नहीं करते हैं फिर भी आपका डॉक्यूमेंट्स रिकवर हो जाता है। तो यहाँ से आप लोग अनसेव्ड फाइल को रिकवर कर सकते हैं। तो चलिए इधर आते हैं, तो प्रॉपर्टीज़ है। प्रॉपर्टीज़ में आप इस डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कुछ प्रॉपर्टीज़ दिखा रहा है, जैसे साइज़ जो है वो 3.26 MB, यानी कि तीन दशमलव दो छः एम बी का ये डॉक्यूमेंट्स है। पेज जो है इसमें 30 पेज यानी 30 पेज का ये डॉक्यूमेंट्स है। वर्ड्स तीन हज़ार आठ सौ सत्तासी वर्ड यूज़ किए गए हैं। टोटल एडिटिंग टाइम जो है कितने देर तक मतलब इसको एडिट किया गया है, तो 3219 मिनट्स इसमें कुछ भी एडिट किया गया है। टाइटल में क्या है कि अभी टाइटल खाली है, यहाँ पर आप टाइटल दे सकते हैं, मतलब आपका ये जो डॉक्यूमेंट्स है या प्रोजेक्ट या असाइनमेंट तैयार किए हैं वो किस चीज़ से रिलेटेड है वो देख सकते हैं। जैसे बुक टाइप करते हैं या फिर आप कोई प्रोजेक्ट बनाते हैं तो उससे रिलेटेड टाइटल डाल सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम मान लिया दे देते हैं ये हार्डवेयर से रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स है।
तो यहाँ दे देते हैं हार्डवेयर नोट्स, ठीक है। नेक्स्ट जो दिया हुआ है वो है टैग। तो टैग क्या है कि आपका जो भी डॉक्यूमेंट्स है उससे रिलेटेड आप कुछ टैग डाल सकते हैं, मतलब उससे रिलेटेड कुछ रिलेवेंट वर्ड दे सकते हैं यहाँ, मतलब उस टैग के ज़रिए आप चाहें तो इस डॉक्यूमेंट्स को सर्च कर सकते हैं, लेकिन वो टैग ऐसे आपको दिखता नहीं है, वो सिर्फ प्रॉपर्टीज़ में रहता है। अब आते हैं कमेंट बॉक्स। तो कमेंट में क्या है, कमेंट्स दे सकते हैं, यानी कि आप उस डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कुछ भी कॉम्प्लीमेंट दे सकते हैं कि क्या है डॉक्यूमेंट्स, कैसा है, क्या है, जो भी उसके बारे में कमेंट देना चाहते हैं वो कमेंट आप डाल सकते हैं, या डिस्क्रिप्शन वगैरह जो देना होता है वो भी आप कमेंट बॉक्स में उसमें दे सकते हैं। अब है रिलेटेड डेट। तो डेट में देखिए क्या क्या है। रिलेटेड डेट में है लास्ट मॉडिफाई। देखिए लास्ट मॉडिफाई मैंने आज ही किया है, तो ये दिख रहा है टुडे ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी टू, मतलब जस्ट अभी अपने ओपन करके कुछ इसमें एडिट किया है, तो ये अभी का टाइम दिखा रहा है कि इसमें कुछ एडिट किया गया है। क्रिएटेड, क्रिएट ये बहुत पुराना डॉक्यूमेंट्स है, इसको बहुत पहले क्रिएट किया गया है, मतलब छः एक दो हज़ार चौदह का ये डॉक्यूमेंट्स है, उन्नीस बजकर के एक मिनट। लास्ट प्रिंटेड प्रिंट नहीं किया गया है, लास्ट प्रिंटेड कोई डेट नहीं दिखा रहा है। अब आते हैं रिलेटेड पीपल में। तो पीपल में है ऑथर। ऑथर नेम कौन है, तो ऑथर नेम में मैंने मतलब जिस सिस्टम में है तो बाय डिफ़ॉल्ट उसका नाम ले लेता है, या फिर आप एडिट करके चाहें तो जो भी डाल सकते हैं, या ऐड एन ऑथर नेम, अलग ऑथर नेम को आप यहाँ से चाहें तो ऐड भी कर सकते हैं। तो यहाँ मेरे आ, इसका जो है ईमेल आईडी दिख रहा है आपको, तो ये है technical jazbaa at the rate Gmail dot com. यहाँ आते हैं लास्ट मॉडिफाइड बाई, तो लास्ट मॉडिफाई किया गया है इसी सिस्टम के ज़रिए, तो ये सिस्टम का ऑथर नेम था उस वक्त ई अहमद, तो ऑथर नेम उसने ले लिया। अब है रिलेटेड डॉक्यूमेंट्स, यहाँ हम शो ऑल प्रॉपर्टीज़ कर दें तो और भी ज़्यादा हमको इसके इन्फॉर्मेशन दिखने लगते हैं। तो आप यहाँ देख सकते हैं स्टेटस वगैरह, category, subject, hyperlink base, company, ये सब कुछ जो है यहाँ पर दिखने लगा। क्लियर है? तो आप उम्मीद है कि ये सारी बातें आप समझ चुके होंगे इन्फॉर्मेशन में। बस ये था कुछ नया जो 2016 में था, उससे पहले वाले में ये चीज़ नहीं था, इस तरीके से नहीं था, अलग-अलग जगह पर अलग-अलग तरीके से था। न्यू में जो है आप यहाँ से न्यू डॉक्यूमेंट्स ओपन कर सकते हैं। देखिए अब न्यू में क्या है कि कल मैंने आपको दिखाया था यहाँ हम लोग टाइप नहीं कर सकते थे क्योंकि डेटा ऑन नहीं था, आज डेटा ऑन है तो आप टाइप करके यहाँ से कोई भी डॉक्यूमेंट सर्च, टेम्पलेट सर्च कर सकते हैं। फिलहाल हम यहाँ वर्क ऑफलाइन कर दें क्योंकि ऑनलाइन में टाइम लगेगा उसको सर्च करने में, तो वो पुराने सारे आ गए। जिस भी आप टेम्पलेट्स को लेकर के डॉक्यूमेंट्स तैयार करना चाहते हैं कर सकते हैं, आ, या ब्लैंक डॉक्यूमेंट्स लेकर के आप अपने ढंग से तैयार करें। ओपन में क्या होता है कि ओपन जो पहले से बना हुआ डॉक्यूमेंट्स है आप उसे ओपन कर सकते हैं। तो ओपन करने के लिए रिसेंटली जो भी यूज़ किया गया है वो सारे यहाँ दिख रहे हैं, मतलब टुडे आज के डेट में इतने सारे डॉक्यूमेंट्स को ओपन किया गया है, ऑल्डर में इतने सारे डॉक्यूमेंट्स आपको दिख रहे हैं। आप नीचे जा सकते हैं, बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स हैं जो ऑल्डर में दिख रहे हैं।
ये रिसेंट में आपको था। वन ड्राइव में क्या है कि ये क्लाउड पर अपना डेटा सेव करके रख सकते हैं आप। तो जो क्लाउड पर आपका डेटा है वो यहाँ से आप ओपन कर सकते हैं। तो आप चाहें तो यहाँ से ओपन कर लें, लेकिन इसके लिए आपका क्लाउड पर एक आईडी होना चाहिए, मतलब वन ड्राइव में एक आईडी होना चाहिए और वन ड्राइव से जो है कि आप उसको एक्सेस कर सकते हैं। तो ये क्या है इसके बारे में अलग से वीडियो बना करके हम लोग बात कर लेंगे कि वन ड्राइव क्या है। दिस पीसी में मतलब आपका डॉक्यूमेंट बाय डिफ़ॉल्ट जिस लोकेशन पर सेव होता है वो लोकेशन यहाँ से दिखता है और आप चाहें तो यहाँ से चेंजेस भी कर सकते हैं। ऐड प्लेस, यहाँ से वन ड्राइव का मतलब आप प्लेस ऐड कर सकते हैं। बहरकैफ ये सब चीज़ें हमेशा यूज़ में नहीं आते हैं, जैसे रिसेंटली आपको देखते हैं और यहाँ से आप कोई भी डॉक्यूमेंट्स ओपन कर सकते हैं, या फिर आप ब्राउज़ करके जाएं अंदर और जिस लोकेशन पर आपका डॉक्यूमेंट्स है आप उस लोकेशन पर जा कर के वहाँ से अपना डेटा ला सकते हैं। किस ड्राइव के अंदर, किस फोल्डर के अंदर है, उसे सेलेक्ट करके यहाँ से ओपन कर सकते हैं। बहरकैफ सेव से आपको पता है फाइल सेव हो जाता है बाय डिफ़ॉल्ट। पहले से ये जो है कि सॉरी सेव है computer एच डब्ल्यू लिख करके, मतलब computer हार्डवेयर। आपको पहले मैंने बता दिया था कि बाय डिफ़ॉल्ट जो है कि डॉक्यूमेंट वन लिखा होता है, लेकिन पहले से ये सेव है तो ये नाम दिख रहा है। तो अब सेव करेंगे तो उसी में वो जो भी चेंजेस है वो सेव कर देगा। सेव एज करते हैं तो हमको हर बार डायलॉग बॉक्स देता है सेव करने के लिए। यहाँ हम लोग किसमें सेव करना चाहते हैं, यहाँ से करंटली जो भी फोल्डर दिख रहे हैं आपको यूज़ कर लें, या फिर ब्राउज करके आप न्यू लोकेशन पर जा सकते हैं। न्यू लोकेशन पर जाने के आप फाइल का नया नाम डाल सकते हैं, नया लोकेशन चूज़ कर सकते हैं। तो सेव एज आप जितनी बार चाहें डॉक्यूमेंट्स को अलग अलग लोकेशन पर या अलग अलग नाम से आप जब भी चाहें सेव कर सकते हैं। मतलब कॉपीराइट तैयार करने के लिए भी होता है इसका यूज़। प्रिंट, प्रिंट से रिलेटेड बहुत सारी सेटिंग्स है, पेज का सेटिंग करना, पेज को सेटअप करना, अब अगर आप बहुत सारे हैं तो प्रिंट से रिलेटेड मैं एक अलग से वीडियो बना दूंगा कि पेज को कैसे सेटअप करते हैं, प्रिंट कैसे करते हैं, प्रिंट में कौन-कौन से ऑप्शन होते हैं। आगे आते हैं तो आगे दिया हुआ है शेयर। शेयर से रिलेटेड अब शेयर विथ पीपल या नेटवर्किंग में मतलब जुड़ा हुआ computer होता है तो आप उसको शेयर कर सकते हैं एक दूसरे के साथ, ईमेल के जरिए शेयर कर सकते हैं, प्रेजेंट ऑनलाइन प्रेजेंट कर सकते हैं, बशर्ते कि आपका आईडी लॉगिन होना चाहिए माइक्रोसॉफ्ट पे। ब्लॉग है आपका तो ब्लॉग पे डायरेक्टली पोस्ट कर सकते हैं। तो ये सारे आपको शेयर करने के ज़राए हैं। एक्सपोर्ट से क्या होता है कि एक्सपोर्ट आप कर सकते हैं पीडीएफ और एक्सपीएस डॉक्यूमेंट्स में। तो कि पीडीएफ एक बहुत ही फेमस डॉक्यूमेंट सॉरी एक्सटेंशन है जिसमें फाइल को सेव करके ये पोर्टेबल डॉक्यूमेंट बनाया जाता है, पोर्टेबल डॉक्यूमेंट फाइल, ताकि कभी फाइल आपके बनाए गए डॉक्यूमेंट्स में कोई एडिटिंग ना हो सके। तो उसके लिए बहुत सारे लोग जो है एक अलग-अलग थर्ड पार्टी सॉफ्टवेयर का यूज़ भी करते हैं। लेकिन 2016 में जो है इसको डायरेक्टली दे दिया है कि आप डायरेक्ट एक्सपोर्ट कर सकते हैं पीडीएफ में। यहाँ से क्रिएट कर दें, डायरेक्टली ये पीडीएफ में एक्सपोर्ट हो जाएगा, मतलब आपका जो डॉक्यूमेंट फाइल है वो पीडीएफ फाइल बन जाएगा। यहाँ से आप क्लोज़ करेंगे तो डॉक्यूमेंट्स क्लोज़ हो जाएगा। ये पहले भी आ, उस 2007 में भी था लेकिन आ, अलग लोकेशन पर था। क्लोज़ कर देते हैं तो डॉक्यूमेंट क्लोज होता है, प्रोग्राम बंद नहीं होता है। अकाउंट में आते हैं तो अकाउंट्स में जो है ये अकाउंट है आपका, अगर माइक्रोसॉफ्ट पे अकाउंट है तो आप उसको साइन इन करके रखें। बहुत सारी सेटिंग्स इसमें मिलते हैं। फ़िलहाल साइन इन नहीं है तो अभी सारी सेटिंग्स नहीं दिख रही है, लेकिन हाँ ऑफलाइन में आप एक सेटिंग कर सकते हैं, ऑफिस थीम चेंज कर सकते हैं, कलरफुल या ड्रे डार्क या सॉरी डार्क ग्रे और या फिर वाइट। तो डार्क ग्रे कर दिया मैंने तो ये कुछ अलग सा हो जाता है, देखिए ये हो गया। वाइट कर देते हैं तो वाइट, चलिए कलरफुल जो था वो रखते हैं। यहाँ से आप चाहें तो साइन इन कर सकते हैं आईडी और पासवर्ड दे करके। बरकफ अभी टाइम लॉस ना करें, ज़्यादा लंबी वीडियो हो जाएगी। ऑप्शन पे आते हैं तो ऑप्शन में बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। ये ऑप्शंस जो हैं बहुत ही एडवांस टाइप के होते हैं और कुछ नॉर्मली यूज़ वाले भी होते हैं। तो इसमें बहुत सारे ऑप्शंस मैं आपको बताने वाला हूं क्योंकि एडवांस ऑफिस आप जानने वाले हैं पर, लेकिन फ़िलहाल जो है अभी हम लोग बेसिक के बारे में बात कर रहे हैं, इसलिए अभी इसको बंद करते हैं। आ, इसके लिए मैं आगे की वीडियो में बताता रहूँगा। तो ये था file menu के अंदर दिए गए सारे ऑप्शंस और आप इसको समझ चुके होंगे। अब रही बात कि अलग-अलग तरह के काम कैसे-कैसे किए जाएंगे, उन पर हम लोग अगली वीडियो में जानेंगे कि किस तरीके से काम होता है।
तो उम्मीद है दोस्तों कि आज की इस वीडियो से आप लोगों ने बहुत कुछ सीखा होगा और file menu के सभी कमांड का यूज़ भी समझ लिया होगा। अगली वीडियो को पाने के लिए सब्सक्राइब कर लें इस चैनल को, बेल आइकन भी दबा लें ताकि नोटिफिकेशन मिल सके और आप अगली वीडियो का भी फायदा उठा सकें। इस तरह के सभी सीक्वेंस को देखने के लिए आप वीडियो के प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो को पाने के लिए बेल आइकन प्रेस कर लें। अच्छा लगा हो तो लाइक कर लें, शेयर करें। मिलते हैं अगली वीडियो में नई टॉपिक के साथ। जब तक के लिए जय हिंद।